जय हिंद दोस्तों, आप सभी को पता होगा अप्रैल के महीने में हमारी भर्ती शुरू होने वाली है। और भाई भर्ती में सबसे पहले क्या होता था, पहले होती थी भाई रेस। अब भाई बड़ा बदलाव कर दिया गया है हमारी आर्मी भर्तियों में। भाई अब आपको देखने को मिलेगा, पहले हम देंगे एग्जाम और आपका जब एग्जाम क्लियर हो जाएगा भाई आप एग्जाम को पास कर लोगे, फिर भाई आपकी होगी रनिंग, फिर डॉक्यूमेंट चेक होंगे, फिर भाई आपका होगा मेडिकल और फिर दोस्तों फाइनली आपका नंबर आ जाएगा। तो भाई ये प्रोसेस अब से लागू होगा 2023 में। मैंने आपको ये वीडियो दी थी, आपने ये वीडियो नहीं देखी हो, इसमें दोस्तों मैंने आपको बताया था कि कैसे हमारा जो ये पेपर है लिया जाएगा। आप ये वीडियो को ज़रूर चेकआउट कर लेना। अब इस वीडियो के माध्यम से दोस्तों काफ़ी भाइयों के डाउट थे कि भाई जिनके पास NCC है उनका क्या होगा और भाई जिनके पास रिलेशन है उनका क्या होगा, उनकी भर्ती कैसे होगी। आप सभी को पता होगा भाई भर्ती हमारी दो प्रकार से होती है, एक तो दोस्तों रिलेशन भर्ती होती है और एक होती है भाई ओपन भर्ती। ओपन भर्ती में हमें रजिस्ट्रेशन करना होता है, रिलेशन भर्ती में दोस्तों हम डायरेक्ट सेंटर में जाते हैं, जिनके पिताजी भाई लगे हुए होते हैं उनकी एक रिक्रूटमेंट निकलती है हर किसी सेंटर में, उसके आधार पर दोस्तों हम रिलेशन भर्ती देखते हैं, जैसा कि आपका भाई भी देखता था, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूँ क्या उनका यहाँ पर बेनिफिट मिलेगा जिनके पास NCC है, जिनको 5 नंबर, 10 नंबर, 20 नंबर, ठीक है, और मिलते हैं। तो आज हम मैं आपको पूरी जानकारी देने वाला हूँ। जिनके पास रिलेशन है, जिनको 20 नंबर मिलते हैं, जो कि मैंने आपको बता दिया, क्या उनका कैसे फ़ायदा होगा, कैसे उनको भर्ती देखनी दी जाएगी, कैसे पेपर होगा। तो आज इस वीडियो में दोस्तों जैसा बोला जा रहा है उसके आधार पर मैं आपको बताने जा रहा हूँ। देखो दोस्तों, आप सभी को मैंने बता ही दिया कि आपकी भाई अब क्या होगा, आपका ऑनलाइन एग्जाम होगा, आप यहाँ पर देख सकते हैं। और उसके लिए दोस्तों क्या होगा कि आपसे कुछ पेमेंट भी ली जाएगी। ये दोस्तों ओपन जो बच्चे हैं, जो ओपन बच्चे अपने रजिस्ट्रेशन करेंगे उसके आधार पर उनका एग्जाम होगा, फिर आगे भर्ती के लिए चयन किए जाएंगे, यानी कि आगे ट्रांसफ़र किए जाएंगे। अब क्या होगा कि भाई जो बच्चे रिलेशन वाले हैं और जिनके पास NCC है उनको जो बेनिफिट मिलेगा, जिनको 5 नंबर, 10 नंबर, 15 नंबर, 20 नंबर मिलेंगे, उनको कैसे मिलेंगे। तो भाई देखो, जब आप ओपन वाले बच्चे जब रजिस्ट्रेशन करेंगे तो भाई उनसे पूछा जाएगा आपके पास कोई स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट है या NCC है या रिलेशन है। तो भाई क्या होगा, उनसे वहाँ पर पूछा जाएगा और भाई उनको वहाँ पर एक कॉलम रहेगा और उसमें भाई उनको बोल दिया जाएगा कि इस पर टिक करें और आपको 5 नंबर, 10 नंबर या 20 नंबर जो भी है वहाँ पर छूट मिलेगी। ये बच्चे वो भी हैं जो रिले जो स्पोर्ट्समैन की भर्ती देखते हैं, उनको भी भाई छूट मिलती है उनकी नंबर होगी, ठीक है। और फिर भाई क्या होगा, अब बोलेंगे कि भाई रिलेशन वालों का क्या होगा, वो तो डायरेक्ट सेंटर में जाते हैं। तो भाई देखो क्या होगा, जब आप सेंटर में जाओगे तो वहाँ पर भी दोस्तों कुछ ना कुछ रजिस्ट्रेशन करना होगा और उसमें भाई आपको बता दिया जाएगा कि दो कॉलम दिए जाएंगे कि आपके पास भाई का रिलेशन है या पिताजी का रिलेशन है। जिनके पास पिताजी का रिलेशन है उन्हें दोस्तों 20 नंबर की छूट मिलेगी, 20 नंबर आपके प्लस कर दिए जाएंगे। और भाई जिनका भाई का होगा उनको एक नंबर का जो छूट नहीं मिलेगी, क्योंकि भाई के जो रिलेशन में एक भी नंबर नहीं जोड़े जाते हैं, ठीक है। और नहीं हाइट चेस्ट वेट में कुछ भी बेनिफिट होता है। बस उनको भाई भर्ती देखनी दी जाती है, इतना उनका बेनिफिट मिलता है। तो भाई इसी अकॉर्डिंग से शायद ये प्रोसेस चलेगा। आपको भाई क्या करना होगा, आपको भाई रजिस्ट्रेशन करना होगा। जब आप रजिस्ट्रेशन कर लोगे तो भाई उसमें एक कॉलम रहेगा, ठीक है, दो तीन कॉलम रहेंगे, तो उन कॉलमों को दोस्तों आपको फिल करना होगा। जब आप कहीं भी रजिस्ट्रेशन करवाओगे, खुद से करोगे, तो वहाँ पर दोस्तों आपको बेनिफिट देखने को मिलेगा। आपके पास NCC है उसका भी बेनिफिट देखने को मिलेगा, ठीक है। और जिनके पास भाई क्या होगा, जो NCC होती है, ठीक है, उनका पेपर फ्री होता है, तो भाई वहाँ पर वो भी अप्लाई किया जाएगा, उनसे शायद पेपर नहीं देने दिए जाएगा ओपन वाले बच्चों के साथ, ठीक है। और रिलेशन वाले बच्चों के साथ भाई यही सेम कंडीशन अप्लाई होगी। पर बाकी देखते हैं भाई, अभी अपडेट आते रहते हैं, बाकी जो भी कुछ पता चल जाएगा तो हम आपको ज़रूर बताएंगे। बस आप चैनल के साथ बने रहना, चैनल के साथ जुड़े रहना। तो आज की वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ, नेक्स्ट टॉपिक के साथ। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।